Hello students, आज हम लोग 12th का 1st chapters, Relations and Functions को जानने की कोशिस करेंगे इसमें एक वीडियो आज चुका है, जिसमें हम लोग 11th के कुछ portion से उसको हम लोग clear कर चुके थे अब यहाँ पे आगे हम लोग start करेंगे chapters को लेके चलेंगे Basically हमको यहाँ types of relation पढ़ना है 12th में उसको जानेंगे, उससे पहले हम लोग यह समझें आज की relation एक्चुल में होता क्या है relation हम लोग का किसको कहते हैं, math में relation का मतलब क्या है इस चीज़ को आज हम लोग समझेंगे, देखिएगा, ध्यान दिजेगा हम example लेते हैं अपने school का, जिसमें से हम लोग ले देखिएगा, इसकुल में हम लोग माल लेते हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं, relation relation, relations देखिएगा, इसकुल में हम लोग का, total boys को B से डिनोट कर रहे हैं, total girls को हम लोग G से डिनोट कर रहे हैं और totals teacher को T से denote कर रहे हैं, same set हम लोग इधर भी ले रहे हैं, different भी ले शकते हैं हम लोग, तो हम लोग same set लिए हैं और यहां से यहां तक का जो relation है, उसको जब कभी relation को दिखाएंगे तो R से दिखाएंगे, जैसे हम लोग इसको notate कैसा करते हैं, कि यह set को अगर A माल लें, और यह set हम लोग का A है, same set है तो A होए, B रहेगा तो हम लोग का B लिखेंगे, यहां पर relation को दिखाएंगे तो A relation to A लिखेंगे, इसका मतलब यह हुआ, कि set first जो है, वो set second से relate है, अब यहां पर देखिएगा आगे, कि हम लोग का relation का मतलब क्या है, समझेंगे, अगर हम लोग का किसी boys को relation में जोड़ना चाहते हैं, किसी other boys के साथ, तो बहुत तरीके से जोड़ सकते हैं, या तो उसका brother होगा, या फिर हम हम लोग का, उसका height इससे छोटा होगा, वह सारे ऐसे हम लोग जंदर relation देखने को मिल जाएगा, उसी को में हम लोग कैसे represent करते हैं, कैसी दिखाते हैं, यहां पर हम लोग relation पे पढ़ेंगे, तो देख लो, जैसे हम लोग यहां पर relation का, जब कभी भी बात करेंगे, तो एक point आदियों में देख चुके थे, कि एक रोश एक ऐसे निकालते हैं, तो देखेगा, एक रोश एक ऐसे लिका लेंगे, first का element उठाएंगे, और second का element उठाएंगे, फिर हम लोग ले लेंगे, first का पहला element, second का second element, फिर first का first element, और फिर second का third element, इस तरह से सारे element हम लोग लिख ले जी एक्चली में हम लोग यहां पर यह चीज़े लिख चुके थे देखिएगा फर्स्ट का बी लिखे हम लोग शेकेंड का बी और फर्स्ट का बी शेकेंड का जी फिर हम लोग लिखेंगे फर्स्ट का बी और लास्ट इस तरह से सभी का लिखेंगे हम लोग जी बी फिर हम लोग लिखेंगे जी जी फिर लिखेंगे जी ती फिर लिखना हम ल कि लिखेंगत कि टीए ये हम लोग का टोटल जो element आएंगे वह otherous religious हूं सखते हैं कि वह relation है, वो क्या है, Cartesian product का subset है, इसको एक और दरी के से लिख सकते हैं, कि the elements, the elements, या फिर मेंबर, elements of first set is related to some definite, या particularly definite, definite rules to set B. इसके साथ set A का, first set को A माल लो, कुछ भी set माल ले हम लो, second set हम लोग का B है, यह second set होगा, तो first set का second set के साथ, कुछ rule के साथ, definite rule के साथ, अगर वो जुड़ा है, तो उसको हम लोग बोल सकते हैं, कि वहाँ पे relation established हो रहा है, और यह जुड़ने का मतलब है, कि वो subset बना रहा है, किसका A क्रोश B का ही subset हम लोग का बनेगा, जिसे example स्क्रीज देखें हम लोग, कि अगर हम लोग का, कि ले ले हम लोग relation A, relate to A, such that, partition हम लोग जो है, इसको set builder पे form में लिग रहे हैं, X, Y, such that, X क्या हो, X is, X is brother of Y, और यह X, Y कहां का है हम लोग का, X जो Y है, वो set A का ही लिए है, अगर same set है, तो हम लोग दो लोग को शाथ में दिखा सकते हैं, कि X, Y कहां के लिए हैं, A का, तो यहाँ पे देखेएगा, जो भी हम लोग का आ जाए, जैसे माल लेते हैं, इसका brother यह है, या फिर और भी set हम लोग ले लिए हैं, तो वो सभी चीज़े हम लोग के यहाँ पे आएगा, तो यह जो set बनेगा, यह set हम लोग का बनेगा, यह क्या कहलाएगा, एक relation होगा, किसका, इससे इसका relation होगा, यहाँ पे हम लोग एक ही element लिए हैं, तो brother लिखेंगे, तो अगर माल लेते हैं, तो यह relation हम लोग कहलाएगा, कि दोनों हम लोग का brother है, यह जो है, वो दुसरे का क्या है, भाई है, तो यह relation हम लोग के establish होगा, फिर अगर हम लोग देखें, कि सिस्टर का अगर relation कराएं कि जो first set है और second set में sister के साथ जुड़ा है कि वो उसकी sister है तो वो सारे चीज़े हम लोग यहां पर mention कर सकते हैं तो बहुत सारे ऐसे relation हम लोग के establish हो सकता है जो क्या होगा इसी का एक subset हम लोग का होगा अब इसमें दो तरह के एक particular relation होते हैं उसको समझने के कोशिश करेंगे जैसे हम लोग बनाएं यहां पर ले ले second में a relation to a यहां पर relation मनाते हैं x y such that यहां पर ले लेते हैं हमारे school में जो heights होंगे सभी का उसका relation मनाते हैं कि height of height of x is height of x is greater than y by कितना greater है by 10 feet अगर हम लोग यहां पर mention कर रहे हैं कि जो x का height है height of x is greater than y by 10 feet अगर 10 feet उसका height है वो ज्यादा है तो वहां पर क्या करेंगे हम लोग जब कभी भी x का height को measure करने चलेंगे और उससे measure करके देखेंगे तो वो height हमेशा क्या आएगा 10 से बड़ा नहीं आ सकता 10 feet से बड़ा नहीं आएगा इस case में जो भी हम लोग element यहां पर mention होंगे वो क्या आएगे? phi आएगे, कुछ भी नहीं आएगा तो इस case में हम लोग का relation क्या हुआ? खाली हुआ, relation में कोई element नहीं आया तो इस तरह की relation को हम लोग बोलते हैं empty relation Aartreling एक relation देखेगा जब कभी भी हम लोग relate करें और यहां पर हम लोग लिखें कि x, y element उठाया है shade से और ऐसे element लिखे हैं कि height height of x and y height of x and y is always greater than या फिर smaller than लिख सकते हैं smaller than smaller than 10 fit 10 fit से क्या है हम लोग का दोनों का height क्या है कम है, a small है तब क्या आएगा, इसमें सारे elements आएगे, जितने भी set में element है तो जितना set का element था जिसमें हम लोग लिख चुके थे b, b फिर हम लोग लिख चुके थे b, g इस तरह से last में हम लोग लिखे थे t, t यानि total element हम लोग के यहाँ पे आ जाएगा और इस तरह के relation को हम लोग बहुते है universal relation यूनि वर्षल रिलेशन रिलेशन यूनि वर्षल रिलेशन तो यह हो गया एक हम लोग का empty relation जिसमें कोई भी element नहीं आएगा और second one is the universal relation यह दोनों relation को हम लोग बोलते हैं trivial trivial relation trivial relation में क्या क्या आगी हम लोग का तो इसमें आ जाएगा तुम्हारा empty empty relation and हम लोग का आएगा universal relation तो यह दो तरह के relation को हम लोग trivial बोलते हैं trivial कहने के मतलब कि इस तरह के relation का ज्यादा उप्योगिता नहीं होता ज्यादा usable हम लोगा एक रिलेशन नहीं है इसलिए इसको trivial relation बोलते हैं हम लोग ठीक है तो आगे और भी हम लोग चीजों को देखेंगे करेंगे सभी points को सभी knowledge को समझने की कोशिस करेंगे अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और चैनल को सपोर्ट करिए